सो से अपने ठर्की से कम नहीं है हलो गाइस माई नेम इस देश और स्वागत आपका बॉक्स आफ रेस्लिंग में सो आज कर ओओ चुका है नाइट ओ चैंपियन के जस्ट बात वाला रहता है यहां निव व्ल्ड डेवेड चैंपियन से रॉलिंस का मस्त वाला वेलकम हो इसके लाव मनी दे बैंक का क्वालिफाइज मैच इस न्यू वुवें टाग्टीम चैंपियन में हमें शो पर देखने क सेट वालिंस बोलते हैं अब वह फ्यूचर फोकस करेंगे क्योंकि रॉक के पास एक चैंपियन है जो सबसे लड़ने के लिए तैयार है तब ही आपर एजे स्टायल आ जाते हैं कॉंग्रेट्स करें सेट वालिंस को वह बोलते हैं तुमने चैंपियन्शिप डिजर्ब नही रिपी यहां डॉम्रिक का नाम लेती हैं सेट वालिंस को फेज करने के लिए जिस पर मस्थ भाई एजे स्टायल और सेट वाइन्स यहाँ पर हसने लगते हैं दर जजमिटे हैं गुस्ता हो जाते हैं और चैलेंज कर देते हैं सेट लॉख टीम मैच के लिए जिसके बारे मे इसमाइच को जीच जाते हैं और अपने बारे में तारीफ कर दें कि कैसे बैके यंच को उन्हें रहे नाइट्स ऑफ चैंपिश में तभी यहां बैके लिए टेफ सी तुरंती इसमाइच को जीच जाते हैं नेक्स्ट अंडिस्ब्यूटेट टार टीम चांपियन सामी जीन और कैनोंस आते हैं यहां एक बहुत ही मस्चीज था कैनोंस दा ब्लेडलाइन वाला टीशिट पैन के आते हैं सामी जीन बोलते हैं उन्हें बस अपना चांपियंशिब ड्लेडल बलकी यह फाइट भाई उन्हें जीत लिया अगेंस्ट रोमन व्रेंश वो बोलते है Roman Reigns के साथ भाई जो भी चीज हुआ ना उसस वाला वो सब चीज ठीक था और वो वाइट डेजर्फ करता है Sammy Zane बोलते है Romanis तुम में भी भाई और 1000 डेज तक चांपियन रहोगे WrestleMania को में इवेंट कर लोगे बट जब भाई तुम हम सबको देखोगे ना तुमें बस एक चीज याद हैगा कि भाई हम तुम्हारे अगेंस जीत गए थे तब यहाँ Imperium आ जाते हैं और बोलते हैं तुम्हारे विक्ट्री भाई काफ़ अचा था बट हमारे Intercontinental Champion के सामने भाई कुछ नहीं था क्याने उस यहाँ पर Imperium के उपर गुस्सा आ जिता है और बोलते हैं तुम लोगों के यहाँ पर किसी ने इन्वाइट किया है तुम जो अपना मैच करो अगे इंस तो एलफा अकेडमी सामी जीनिया बाल चैंस लगा देते हैं विंसी के लिए इंपीरियम बोलते हैं यह भाई हमारे लिए बहुत ज़्यादा डिस्रिस्पेक्ट रहे तक यहाँ पर अलफा अकेडमी आ जाती है और यह मैच स्टार्ट हो जाता है चैड के वले हैं कैजर विंसी को अखिली मारते हैं फिर रिंग साइड हो बहुत मस्चीज होता है मैक्स वसेज रॉंडरोजी और सेना बेजगलर वसेज सोनिया डेवल एंड चैल्सा ग्रीन वसेज डामेज कंट्रोल यह काफी मस्ट मैच था रकूल भाई एकदम डॉम्नेट करती है इस मैच में सोनिया डेवल और चैल्सा ग्रेन का क्या मस्ट अटक था काफी टाइम लगा यह उनों न्यूँ चैंपियन बन जाएंगी बट ऐसा होता नहीं है इन में सोटी रॉंडरोजी को पर स्प्लैश लगाती है बट रॉंडरोजी उनके आहां पर समिशन लगा देती और इस मैच को जीत कर वो और सेना भेजला यहां न्यूट टैग टीम चैंपियन बन जाती है जेडी का मैच होता है जहां डिस्कौलिफिकेशन हो जाता है क्योंकि जेडी सर भाई स्टील स्टेश पे उमारने लगते हैं डॉप जिगलर को नेक्स्कौडी रोल्स आते हैं और बोलते हैं मैं रियल मैन हूं क्योंकि भाई मैं रेफ्री के वाज़े से इस मैच को आ रहा अगेंस ब्रॉक लेस्नर मैंने भाई कभी वहां पर टैप आउट नहीं किया कोडियोट से बोलते हैं मुझे नहीं पता भाई तुम अभी कहां पर हो तुम श्यो देख रहे हो कि ने बट मैं तुम एक ओपन चैलेंज करता हूं फॉर फाइट चाहे मैं कहीं भी हूं कोडिय चैंपिंशिप जीत रखा है तुमने भाई अंडर्टिकर का स्ट्रीक ब्रेक किया है बट भाई तुमने मुझे टैप आउट नहीं करा पाया नाइक्ट ऑच चैंपिन में अगर ब्रॉक लेस्नर तुमने मेरा चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया तुम कॉरी रोट से डरते ह यहां चल जाते हैं। होता है वो फिन बैलर प्रीस भाई दोनों को मारते हैं यहां जजमेंट यह मैच में पूरा कंट्रोल ले ले लेते हैं रिंग साइट पर रिया रिप्ली और डॉम्रिक सेट रॉल्स और एजे स्टाइल को डिस्ट्राइट करते हैं इसलिए रेफ्री भाई इन दोनों को यूज देखने के लिए और कमेंट से बताने कि आप भाई कोड़ी रोसों से ब्रॉक लेस्टन का सेकेंड मैज देखना चाहते हो सो मिलत अपने नेक्स्ट वीडियो में जल्दी गुडबाई